आपके साथ साक्षी गुप्ता। सबसे पहले बात करेंगे बड़ी खबरों की। एमपी बीजेपी का मिशन क्लीन स्वीप लगातार जारी है। सीएम मोहन यादव का इसको लेकर बयान भी सामने आया है। प्रदेश में क्लीन स्वीप करेंगे, यानी कि उनतीस की उनतीस सीटों पर बीजेपी जीत हासिल करेगी, दावा करते हुए नजर आए हैं मुख्यमंत्री मोहन यादव। उन्होंने कहा भी है आखिरी वोट तक मैदान में डटे रहेंगे। तो ये कहा है एमपी के मुखिया मोहन यादव ने, शांति से नहीं बैठेंगे, प्रदेश के कार्यकर्ताओं में उत्साह है, उमंग उत्साह को बनाए रखिएगा, ये भी कह दिया मुख्यमंत्री मोहन ने। और किस तरह से क्लीन स्वीप की बात की है उनतीस की उनतीस सीटों पर, सुनिए आप।
धीरे धीरे चुनाव चरम पे पहुंच रहा है। मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि लगातार भारतीय जनता पार्टी अपने कार्यकर्ताओं के साथ चुनाव में दिनों दिन उत्साह उमंग के साथ लगती आ रही है। जैसे पहले चरण के चुनाव के साथ अब दूसरे चुनाव दूसरे चरण के चुनाव के नज़दीक हम पहुंच रहे हैं और इसी में तीसरे और चौथे चरण के फार्मों के नामांकन का भी आखिरी दौर चालू हुआ है। आज मैं मालवा की तरफ बढ़ रहा हूँ, खास करके शाजापुर और उज्जैन में फॉर्म भरा करके शाम तक वापस लौटूंगा। मेरी अपनी ओर से पूरे प्रदेश के कार्यकर्ताओं के लिए जिस उमंग और उत्साह के साथ जनता का प्रतिसाद मिल रहा है, इस उमंग उत्साह को बनाए रखिए और आखिरी मतदान जब तक नहीं हो जाए, आखिरी वोट नहीं डले, तब तक शांति से नहीं बैठेंगे।
तो जब तक आखिरी मतदान नहीं हो जाता तब तक डटे रहेंगे, शांति से नहीं बैठेंगे। मालवा पर फोकस है, इसीलिए उज्जैन और शाजापुर में जाएंगे, प्रत्याशियों के नामांकन भी दाखिल कराएंगे। तो देखिए बड़ी बात कह दी है मुख्यमंत्री मोहन यादव ने। उनतीस की उनतीस सीटों का उन्होंने जिक्र किया और कहा कि आखिरी वोट तक हम मैदान में डटे रहेंगे, हमारे कार्यकर्ता लगातार सक्रिय हैं और प्रदेश के कार्यकर्ताओं में उत्साह है, उमंग उत्साह को बनाए रखेंगे और आखिरी वोट तक मैदान में डटे रहेंगे। तो देखिए चार जून को रिजल्ट आना है और उससे पहले एमपी में चार चरणों में मतदान हो रहे हैं। पहले चरण का मतदान हो चुका है उन्नीस अप्रैल को, अब बारी है दूसरे चरण की यानी कि छब्बीस अप्रैल की। उससे पहले लगातार स्टार प्रचारकों का भी दौर जारी है। एमपी में प्रधानमंत्री भी आने वाले हैं, केंद्रीय गृह मंत्री लगातार कमान संभाले हुए हैं, स्टार प्रचारकों का दौरा और एक तरफ मुख्यमंत्री मोहन यादव खुद कमान संभाले हुए हैं, लगातार उनकी ओर से दौरे किए जा रहे हैं। और आज मालवा पर भी फोकस है, शाजापुर जाएंगे, उज्जैन जाएंगे और उससे पहले उन्होंने कहा है कि उनतीस की उनतीस सीटों पर इस बार कमल खिलेगा, तो आखिरी वोट तक मैदान में डटे रहेंगे। और इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारी सहयोगी रंजना भी जुड़ी हुई हैं। रंजना, देखिए मुख्यमंत्री मोहन यादव खुद कमान संभाले हुए हैं, लगातार दौरे किए जा रहे हैं, लेकिन मालवा के जाने से पहले बड़ी बात कह रहे हैं उनतीस की उनतीस सीटों को लेकर क्लीन स्वीप को कैसे देखें, जो बात मुख्यमंत्री ने कही?
देखिए साक्षी, इस बार भारतीय जनता पार्टी का मिशन उनतीस है और इसको लेकर लगातार जो दिग्गज नेता हैं उन्होंने मोर्चा संभाला हुआ है और ज़मीनी स्तर से लेकर हर एक एक जो बूथ है उस पर लगातार फोकस किया जा रहा है। और इसीलिए चुनावों से पहले ही भारतीय जनता पार्टी की ये रणनीति थी कि जो विधानसभा चुनावों में जिन बूथों पर पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है वहां पर बेहतर प्रदर्शन करने को लेकर जो अलग से रणनीति है वो तैयार की गई और हर एक एक जो बूथ पर तीन सौ सत्तर वोट शेयर बढ़ाने का जो लक्ष्य है वो रखा गया। और इसीलिए अब भारतीय जनता पार्टी में जो जो तमाम दिग्गज नेता हैं वो जनता के बीच पहुंच रहे हैं और जनता से आशीर्वाद भी मांग रहे हैं। लेकिन मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव खुद हर एक एक प्रत्याशी के नामांकन में शामिल हो रहे हैं, जनसभा कर रहे हैं, रोड शो कर रहे हैं और जनता से अपना आशीर्वाद देने को लेकर लगातार अपील भी कर रहे हैं। और यही वजह है कि उन्होंने पूरे आत्मविश्वास से कहा है कि इस बार जो कांग्रेस है उसको हम क्लीन स्वीप करेंगे और पूरी उनतीस में से उनतीस सीटें हम जीतकर एक नया इतिहास यहाँ पर रचने वाले हैं। तो कुल मिलाकर जिस रणनीति के साथ भारतीय जनता पार्टी मैदान में है और उसी के साथ अब लगातार जो बड़े नेता और खुद मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव हैं पूरे आत्मविश्वास के साथ ये बात कह रहे हैं कि जनता का आशीर्वाद उन्हें मिलेगा और उनतीस में से उनतीस सीटें बीजेपी जीत दर्ज कराएगी।
बिल्कुल, और मुख्यमंत्री यहां पर दावा करते हुए नजर आ रहे हैं। उनतीस की उनतीस सीटों को लेकर उनकी ओर से बात कही जा रही है। हालांकि इंतजार करना होगा चार जून का, उसके बाद ही स्पष्ट हो में कौन सी पार्टी को कितनी सीटें मिली हैं। बहुत धन्यवाद रंजना जुड़ने के लिए। और।